किसान भाइयों, सभी का जैविक फार्मिंग में स्वागत है। ये पीछे जो आप देख रहे हैं वो हमारा ऑर्गेनिक फार्म है और किनुओं का, मौसम्बी, माल्टा, अमरूद सभी तरह का बागवानी हम लोग करते हैं और ये हमारा बाग है। तो दोस्तों, आजकल एक गौओं में लंपी नाम की बीमारी चली है, जो पाकिस्तान का जो सीमावर्ती एरिया है वहाँ से ये बीमारी आई है। तो उसका बहुत ही ज़्यादा हमें पशुओं का जो है उसके लिए प्रति रख रखाव करना ज़रूरी है। इसके लिए मैं आपको बताऊंगा कि जो ख़ास दवाई है, मेडिसिन है, वो हमारे खेतों में ही हमें मिल जाएंगी। दरअसल क्या होता है कि हमारे बुज़ुर्ग जब किसी प्रकार की माता या मियादी बुखार या किसी भी प्रकार की बीमारी जब हो जाती थी तो वो ये कहते थे कि इम्यूनिटी बढ़ाने वाली जो भी चीज़ें हैं वो लेनी चाहिए। दवाई आप किसी भी प्रकार की है वो आप लेते रहिए, औषधि होती है वो उसका कहीं ना कहीं असर तो देखो होता ही है, लेकिन उसके साथ इम्यूनिटी को कैसे बढ़ाया जाए। तो इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए खासकर जो पशु हैं, पशुओं में हम पहले जो होता था, बुज़ुर्ग जो होते थे वो हमें देते थे मुनक्का दाख, मुनक्का दाख, लौंग या मग पीपर जैसी जो दवाइयाँ जो आम खास हमारे किचन के अंदर मिल जाती हैं, ताकि हमारी जो इम्यूनिटी है वो मजबूत हो जाए। और आयुर्वेदिक दवाइयों के साथ इनका सेवन अनिवार्य था ताकि ताकत अंदर बने, शरीर जो है वो कमज़ोर न हो। इसी प्रकार जो ये लंपी बीमारी है, मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि लंपी बीमारी में आप क्या ऐसा पशु के खुराक में दे सकते हैं कि जिससे पशु की जो इम्यूनिटी है वो मजबूत हो जाएगी। और ये मैं नहीं बता रहा हूँ, बल्कि साइंटिफिक रीज़न भी है इसका, क्योंकि इन चीज़ों के अंदर बहुत ज़्यादा ताकत होती है। तो आइए चर्चा करते हैं हम लोग इसी के बारे में। आपने देखा होगा जो हमारे आसपास में घास होता है, एक बखड़ी इसको बोलते हैं, पंजाबी में इसको भंखड़ा बोल देते हैं, और अलग-अलग भाषा के अंदर इसको कोई राम लक्ष्मण बूटी भी बोल देता है। गड्ढा है इसलिए थोड़ा सा वो हो गया। तो इसका आप जो है नियमित उपयोग कर सकते हैं, पशु के उसमें दे सकते हैं। एक होता है पुनर्वा, पुनर्वा जिसको हमारी जो लोकल लैंग्वेज है उसमें साटा बोलते हैं। आ, आ, खेतों के अंदर ये हर किसी के खेत में मिल जाएगा। आप साटा, बखड़ा ये और दूधी, दूधी का उपयोग आप निरंतर कीजिए। और आ, जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। बखड़ी के बारे में जो है उसका पहले आपको दिखा देता हूँ कि बखड़ी कैसी होती है, क्योंकि जो लोग खेती किसानी करते हैं उनको तो सब पता है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों और डेयरी वालों को शायद ना हो इसके बारे में पता, और है भी तो मैं आपको उसका थोड़ा सा वो दिखा देता हूँ।
ये देखिए, ये बखड़ी है, आप सभी ने देखी होगी, बखड़ा भी कह देते हैं इसको, और इसमें इस तरह के कंडे होते हैं। ये देखिए, ये कंडे लगे होते हैं। इसमें दो या तीन तरह की बखड़ी आती है। एक बखड़ी होती है जिसमें कंडे होते हैं, लेकिन इसमें ये चुभने वाले कंडे नहीं होते, तो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसको सफ़ेद बखड़ी बोलते हैं। उसमें पारे की बहुत ज़्यादा मात्रा होती है और भी बहुत सारे ऐसे तत्व होते हैं जो हमारे शरीर के, हमारे पशुओं के लिए बहुत ही लाभदायक है। लेकिन खासकर जो इस लंपी बीमारी है, लंपी बीमारी में इसका बहुत ही ज़्यादा उपयोग माना गया है। और साटे के बारे में यानी पुनर्वा, पुनर्वा का आप उपयोग कर सकते हैं। जो पुनर्वा है वो बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है इस खुराक के अंदर। आपने इसका कुतरा कर लेना है, छोटी कुतर करके आप इसके अंदर उसमें डाल सकते हैं, पुनर्वा को डाल सकते हैं, बखड़ी के साथ डाल सकते हैं। और एक चीज़ जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है, जो पशु को ही नहीं बल्कि हम जैसे लोग जो है आजकल जो स्लिम होने के लिए बहुत उसका इस्तेमाल करते हैं। ग्रीन टी के रूप में उसका प्रयोग होता है और ऑस्ट्रेलिया, दक्षिणी अफ्रीका, इधर जो है पूरी की पूरी उसकी खेती होती है। और हमारे यहाँ भी अब खेती होने लगी है। आपने सहजन, सहजन का नाम सुना होगा। सहजन बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ होती है। आप पशुओं को सहजन खिला सकते हैं और सहजन से ज़्यादा बढ़िया कुछ भी नहीं है, ये आप मान के चलिए। कैसे? क्योंकि सहजन के अंदर कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है, पोटेशियम, मैग्नीशियम, जो भी तत्व जो आपको नहीं मिलते हैं वो सारे के सारे तत्व इसके अंदर आपको मिल जाएंगे। ये सहजन के पेड़ हैं जी, ये देखिए, ये सारे सहजन के पेड़ हैं। ये देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये सारे सहजन हैं। सहजन का पत्ता जो है वो इस तरह का होता है, आप पहचान कर लीजिए। ये देखिए, ये है सहजन का पत्ता। और इसका जो आप है, ये बहुत इम्यूनिटी को मजबूत करने वाला है। पशुओं में चाहे कोई बीमारी है या नहीं है, पशुओं की दवाइयाँ ज़्यादातर इसी का बना करके, काढ़ा बना करके और इसको शोध करके उसे तैयार किया गया होता है। कैल्शियम इसमें इतना ज़्यादा होता है कि दूध और पनीर से भी नहीं मिलेगा आपको। ये देखिए, बिल्कुल हरा भरा, इसके अंदर हर वो तत्व मिल जाएंगे जो पशुओं के लिए इम्यूनिटी को मजबूत बनाएगा। इसके आप पत्तों को ले लीजिए, करीबन 100 ग्राम से आप आधा किलो तक ले सकते हैं। हरे पत्ते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसको आप रूटीन में पशुओं की जो भी दवाइयाँ चल रही है, पशुओं की जो भी दवाइयाँ चल रही है, चाहे वो किसी प्रकार की है, आप उसको जो है रूटीन में दे दीजिए। इसको आप सीधा कच्चे पत्ते भी खा सकते हैं।
सहजन थोड़ा सा कड़वा होता है, लेकिन कुछ सहजन मीठे होते हैं, जैसे ये वाला मीठा है, वो थोड़ा कड़वा है। तो ज़्यादातर हमारे यहाँ जो रेतीला भूभाग है उसमें कड़वे होते हैं। तो आपने ये ध्यान रखना होगा कि कड़वे जो हैं वो इंसानों के लिए ठीक नहीं हैं। आप पशु को दे सकते हैं कोई भी है, क्योंकि उसके अंदर एक प्रकार से बहुत ज़्यादा मात्रा जो है पोषक तत्वों की होती है और कड़वापन ज़्यादा जो है वो भी ठीक नहीं होता, क्योंकि लीवर पर इसका इफ़ेक्ट पड़ता है। तो आप ज़्यादा उसका न इस्तेमाल करें। और जो ऑस्ट्रेलिया वगैरह है वहाँ पर तो इसको एक किस्म से खुराक के रूप में दिया जाता है, यानी वो उबालते हैं इसके पत्ते और रूटीन में इस्तेमाल करते हैं। सहजन हर बीमारी के लिए काम आता है, जैसे शुगर है या कोई और अन्य बीमारियाँ हैं, उसमें भी सहजन के पत्ते जो हैं वो इस्तेमाल होते हैं और बहुत महंगे बिकते हैं। ये पूरी खेती होती है इसकी, फलियाँ तो बिकती है, सहजन की फलियाँ हम लोग सब्जी में खाते हैं, सभी खाते हैं अलग अलग जगह, लेकिन जो पत्ते हैं वो भी बहुत ज़्यादा अच्छे से इस्तेमाल किए जाते हैं और बहुत ज़्यादा मात्रा के अंदर। आप पशुओं को ये दीजिए, आप जो भी दवाई दे रहे हैं आप देते रहिए, लेकिन सहजन के पत्ते, पुनर्वा, बखड़ा और दूधी। दूधी दो तीन तरह की होती है, जिसे हमारे यहाँ बेल गोबड़ी भी बोल देते हैं और बेल भी बोल देते हैं। और ये दिखाऊँगा मैं आपको, ये देखिए, ये ओरिजिनल दूधी है। इस पर इस तरह के जो बोरनुमा एक किस्म से ब्रोंडेट्स होते हैं, ये देखिए, इसको आप जो है, ये इसकी खास पहचान है। और हमारे बुजुर्ग जो हैं वो पुराने समय से जो है इसको देते थे। छः महीनों में एक बार सावन भादों के बाद में जो है वो जब भी भा जो भी घास उखाड़ने के लिए महिलाएं जाती थी खेतों में, तो इसे बड़े चाव से पशुओं के लिए लेकर के आती थी। और आज भी जो, जो लोग जानते हैं वो उसी परंपरा पर चले हुए हैं और पशु उनके जो है बिल्कुल अलग दिखेंगे आपको, अच्छी दूध की मात्रा होगी। गायों के लिए तो ये रामबाण है, गायें इसका ही उपयोग करती थीं क्योंकि वो चरने के लिए जाती थी तो ज़्यादातर इसको ही खाती थी। और एक होती है बेलड़ी और एक होती है गोबिया। गोबिया जो होती है वो गोभी जैसे उसके पत्ते होते हैं, इसलिए उसको गोबिया कहते हैं। ये है बेलड़ी। ये बेलड़ी जो होती है ये बकरियों से लेकर के, और ज़्यादातर ये बकरियां भी खाती हैं, गायें खाती हैं। तभी क्या होता था पुराने समय में जब बकरियां इसको खाती थी तो बकरियों का दूध जो है इम्यूनिटी से भरपूर होता है। जब डेंगू हो जाता है तो बकरी और इनका दूध जो है बताया जाता है, डॉक्टर बताते हैं, पपीते का रस और गिलोय का रसायन बताते हैं। तो वो इसीलिए बताए जाते हैं क्योंकि वो चरने के लिए जाती हैं और जो सभी तरह के पोषक तत्वों से भरपूर जो वनस्पति है उसका वो खाने में उपयोग करती है। तो ये बेलड़ी है दोस्तों, ये किसान जो हैं खेती करते हैं वो सभी जानते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। और ये अब आजकल क्या हो गया, कि हमारे जो पशु हैं वो बीजा हुआ चारा खाने लग गए हैं। यानी जो खेतों में हम स्पेशल चारा जो है वो उगाते हैं, बीज देते हैं, उससे क्या होता है कि पशुओं के अंदर इम्यूनिटी जो है वो कमज़ोर हो जाती है, क्योंकि उसमें कोई पोषक तत्व तो नहीं होता, बल्कि हरापन ज़रूर होता है, बहुत हरे होंगे, चारा एक किस्म से भरपूर मात्रा में उनको मिल जाता है, लेकिन वो चीज़ नहीं मिलती जो पशु चर के खाया करते थे। यानी पशु जो है घूम घूम के चरागों के अंदर, चारागाह की जो भूमि होती थी वहाँ पर घूम घूम के वो खाया करते थे। वो सब जो है बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। लोगों के पास समय नहीं है। विकास और प्रगति की जो अंधी दौड़ है वो क्योंकि आर्थिक कारणों के कारण जो लोग हैं अपने अपने कामों में लग गए, और यही एक बड़ा कारण रहा जिसकी वजह से हमें जो है नुकसान झेलना पड़ा है। क्योंकि दूध जो है हम सभी पीते हैं, लेकिन वो यूरिया और डीएपी डाला हुआ हरा चारा, बिल्कुल हरा हरा चारा वाला जो दूध है वही हम पीते हैं। लेकिन अब मैं आपको गोभी और बताता हूँ कि गोभी कैसी होती है। जो गांव में रहते हैं वो तो सभी जानते हैं, लेकिन जो डेयरी फार्म, डेयरी वाले हैं उनको शायद न पता हो, तो वो मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि ज़्यादातर गायें डेयरियों के अंदर होती भी हैं। तो ये देखिए, ये ये गोभी है। गोभी की तरह जो है ये पत्ते होते हैं, और ये हमारे यहाँ बेलड़ी गोभी बोलते हैं, और यही महत्वपूर्ण जो है चारा पशुओं के लिए होता है। इसीलिए पुराने टाइम में जो बुज़ुर्ग होते थे वो पशुओं को कुछ समय के लिए चराने के लिए बाहर जाते थे, चाहे कितना ही बड़ा ज़मींदार हो, कितनी भूमि उसके पास हो, चाहे नौकर चाकर काम करते हों, लेकिन वो चराने के लिए पशुओं को बाहर लेके जाते थे, नहलाने के लिए जोहड़ में लेकर के जाते थे। तो लेकिन वो सब परंपराएं जो हैं अब ख़त्म हो चुकी हैं, समय के अनुसार वो बदलाव आ चुके हैं। लेकिन अगर पशु को आप साल भर में, साल भर में आप एक महीना यानी तीस दिन, साल भर में तीस दिन कम से कम आपने वो चाहे आप दस दिन छोड़ के, हफ्ता छोड़ कर के आप जो है इस बूटी का उपयोग अगर करते हैं तो पशुओं को बीमारियों से बचाया जा सकता है, और मनुष्य के अंदर जो है, हम जैसे लोगों के अंदर जो है वो ताकत है वो बरकरार रहेगी। उस दूध की शक्ति जो है, कहते थे ना कि भाई दूध दही का खाना है, और इसलिए जो है पहलवान निकलते हैं। आज भी हरियाणा के लोग, आज भी हरियाणा की जो महिलाएं हैं वो गांव के अंदर जो है हरा चारा जो पशु रखते हैं वो हरा चारा लेकर के आते हैं। तो और खेतों से जो है हर तरह का घास जो है वो उखाड़ करके लेके आते हैं, जिससे क्या होता है कि पशुओं को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो दोस्तों इसी के साथ मैं आपको फिर एक बार बता देता हूँ कि पुनर्वा, बखड़ी और ये दूधी, गोभी और बेलड़ी, इसका आप इस्तेमाल करें। एक होता है कोड़ तुम्बा तुम्बा जिसको कहते हैं, वो पशुओं के लिए बहुत ही ज़्यादा मज़बूत चीज़ होती है, इम्यूनिटी को बढ़ाने वाली होती है, पेट की जितनी भी बीमारियाँ हैं उसको ख़त्म करने वाली होती है। सभी जानते होंगे, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि तुम्बा जो होता है वो सभी जिस प्रकार से हम शहद का इस्तेमाल करते हैं, किसी भी प्रकार की अगर हमें दवाई मिलती है तो शहद जो है हम अगर लेते हैं तो उसकी ताकत को चार गुना बढ़ा देता है। यानी जो औषधि हम लोग लेंगे उसको चौगुना कर देगा, चौगुना नहीं कई गुना कर देगा। और शहद के शहद खुद एक एंटी ऑक्साइड होता है और उसमें एंटी बैक्टीरियल जो है वो तत्व होते हैं और एंटी फंगल भी होता है वो, तो उसका इंसानों के लिए एक कुदरत का दिया हुआ वरदान है। उसी प्रकार से जो तुम्बा है वो न केवल इंसानों के लिए बल्कि पशुओं के लिए तो वो वरदान है। पशुओं में हर तरह की बीमारियों से लड़ने के लिए जो है कुदरत ने उसे दिया है। उसका मुरब्बा बनाया जा सकता है जो इंसान खा सकते हैं, अचार बनाया जा सकता है जो इंसान खा सकते हैं, लेकिन पशुओं के लिए भी आप उसको टॉनिक के तौर पर हमेशा रखें। हफ्ते में कम से कम दो बार आधा आधा तुम्बा जो है वो पशुओं को देते रहें। ये केवल बनावटी बातें नहीं हैं, हमारे बुजुर्गों बुजुर्गों ने जो है इनके साइंटिफिक कारणों को कतारबंद नहीं किया, उन्होंने लिखा नहीं, लेकिन वो ज़ुबानी अपनी आने वाली पीढ़ियों को बताते थे, समझाते थे, कहते थे कि ये सारी चीज़ें, क्योंकि वो रूटीन में उसका उपयोग करते थे और बच्चे जैसा देखते थे वैसा सीखते थे। आज भी लोग करते हैं, जो वो अब बुज़ुर्ग हैं या उनके बच्चे हैं वो सब करते हैं। गांव के अंदर तो इसके स्पेशलिस्ट बैठे हैं, उसकी दवाइयाँ भी बनाते हैं। तो इसी के साथ दोस्तों मैं विदा लेता हूँ और तमाम और अन्य जानकारियाँ भी हम लोग लेकर के आएंगे। हमारे जैविक कृषि फार्म को चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और जो अन्य जानकारियाँ हैं वो भी हम आपके लिए लेकर के आएंगे। और ये जानकारियाँ हमारे बुज़ुर्गों से हमें मिली हुई हैं, उसी का हम उपयोग कर रहे हैं और उसी के बारे में हम आपको बताते हैं। साइंटिफिक कारण क्या है वो एक शोध का विषय हो जाता है, उस पर हम ज़्यादा नहीं जाएंगे। और लेकिन हम इतना ये कह सकते हैं क्योंकि हम ये बतौर प्रूफ यहाँ पर इसका शोध भी करते रहते हैं और बहुत सारी इस्तेमाल भी करते हैं, यानी प्रैक्टिकल करते हैं। जो जो चीज़ें प्रैक्टिकल होती है उसके बारे में हम आपको बता सकते हैं। इसका उपयोग करना न करना वो सभी किसान भाइयों और दूसरे जो सुन रहे हैं वीडियो में उनका अपना एक जो है पक्ष रहता है। तो आगे दूसरी जानकारियों के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।